So hello and welcome everyone, स्वागत है आपका Result Guru टीचिंग पर। This is Niharika and guys, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए ये है कि दिल्ली अतिथि शिक्षक भर्ती मतलब क्या है, गेस्ट टीचर्स की आप लोगों की जो रिक्वायरमेंट्स हैं, भर्तियां हैं, वहाँ पर बहुत सारी वैकेंसीज जो हैं गेस्ट टीचर के लिए अब doe दिल्ली ने निकाली हैं। ठीक है, तो कितनी है Special Primary Teacher, कौन से गेस्ट टीचर्स। ठीक है, तो पूरा नोटिफिकेशन है, नई रिक्वायर वैकेंसीज आई हैं आप लोगों के लिए। कौन सी वैकेंसी है, कोई परमानेंट वाली तो नहीं है, बट हाँ कौन सी है, गेस्ट टीचर की वैकेंसी है, स्पेशल एजुकेटर होंगे। और किस लेवल पर ये पढ़ाने जा रहे हैं, ये पढ़ाने जा रहे हैं प्राइमरी लेवल पर। बहुत सारी वैकेंसीज हैं, एक बार जरूर देखिएगा, पूरा नोटिफिकेशन जो है आप लोगों के सामने है कि यहाँ पर ये जो आप लोग हैं, drawing a panel of special educator primary guest for engagement in Delhi government school for academic 2022 to 23, 2022 की ये क्या है, 2022 से 23 तक के आप लोगों का यहाँ पर क्या होगा, प्राइमरी गेस्ट टीचर के लिए बहुत सारी वैकेंसीज आई हैं। गेस्ट टीचर मैं बार बार कह रही हूँ, special educator and the guest teacher, ठीक है, एज अ गेस्ट टीचर। आप लोगों का ये जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है, यहाँ पर आप लोग जो फिल कर सकते हैं इस एप्लीकेशन फॉर्म को, ये कब से फिल कर सकते हैं एक बार ज़रूर देखिएगा। आप लोग फिल कर सकते हैं यहाँ पर कब से, तो आप लोग कर सकते हैं 18 जनवरी से, ठीक है ना, 18 जनवरी से आप लोग इसका फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हैं। तो अगर, अगर बात की जाए कि आपकी जो लास्ट डेट होगी वो कब होगी फॉर्म को फिल करने की, मैं वो भी बताऊंगी, बट एक बार ज़रूर देखिएगा 5 बजे से, ठीक है ना, शाम के 5 बजे से आप लोग जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। फिर मैं दूसरी बात अगर आपको मैं बताती हूँ, यहाँ पर क्या है जो चीज़ें ज़रूरी ज़रूरी है वो एक बार, एक बार ज़रूर देखिएगा, ठीक है ना। विलिंग कैंडिडेट्स में register themselves on the website, website दी गई है एडू न्यू एडू डेल कर कर यहाँ पर डॉट निक डॉट इन कर कर आपको एक वेबसाइट दी गई है। और 18 से लेकर ये जो फॉर्म फिल होंगे, 18 जनवरी से लेकर 31 जनवरी तक ये जो फॉर्म है गाइज ये फिल होने वाले हैं। तो जो बच्चे यहाँ पर फॉर्म को फिल करना चाहते हैं उनके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि इसकी जो सैलरी है वो बहुत ही बढ़िया है। ये देखिए सैलरी सबसे बढ़िया है, ठीक है। पेपर आप लोग जरूर क्वालिफाई कीजिएगा, एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग फिल कर सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को मैं थोड़ी सी और डिटेल बताती हूँ। मार्क्स एकेडमिक क्वालिफिकेशन के आपके 20 और टेन ट्वेल्थ के आपके 35 मार्क यहाँ पर होंगे और यहाँ पर 100 मार्क्स आपके पूरे हो जाएंगे। Request, request for change of school shall not be entertain any time during the engagement if the person does not join within given the time the offer Of appointment will be cancelled. अगर आपको अपॉइंटमेंट लेटर मिलता है, अगर आप लोग उसी समय जो है इमीडिएट ज्वाइन नहीं करते तो उसको कैंसिल कर दिया जाएगा। और भी थोड़ी सी चीज़ें हैं जो आपको समझनी पड़ेंगी। डिटेल्स ऑफ एलिजिबिलिटी की बात की जाए कि क्या क्या एलिजिबिलिटी चाहिए, प्लस टू होने चाहिए आप लोगों ने और आपका टू इयर्स का डिप्लोमा होना चाहिए एजुकेशन का, ठीक है। बीएड हो, डीएलएड हो, आपको पता है डीएलएड की हो, अगर आप लोगों ने प्राइमरी टीचर बनना है तो डीएलएड जो है आप लोगों ने की होनी चाहिए, कंपल्सरी हो जाती है वहाँ पर। एक और बहुत बड़ी चीज़ है CTET. जी हाँ, CTET का आपका पेपर वन जो है वो आप लोगों का क्वालिफाई होना चाहिए। यहाँ पर साफ साफ मेंशन किया गया है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कहा भी गया है कि pass in the central teacher eligibility test conducted by central board of secondary education, CBSE द्वारा जो CTET का पेपर होता है उसका पेपर वन आपका अगर क्वालिफाई है। गाइस बहुत सारे बच्चे जो होते हैं मैसेज करते हैं मैम पेपर वन हमारा क्वालिफाई है, हम लोग पेपर टू की तैयारी कर रहे हैं, पेपर टू वही एक बार क्वालिफाई हो जाए। तो करना क्या है, पेपर वन अगर क्वालिफाई कर लिया है तो अब एक चांस है आपका एज अ GUEST TEACHER बनने का, ठीक है। देखिए केंद्रीय विद्यालय हो, डी ट्रिपल एस बी हो, GUEST TEACHER बनना this is not a you know छोटी चीज़ नहीं होती, छोटी अपॉर्चुनिटी नहीं है, अच्छी अपॉर्चुनिटी है, सैलरी बहुत बढ़िया है लोगों की। सो दैट्स वाई गाइज आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर अगर आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है CTET का पेपर वन क्वालिफाई करना जरूरी हो जाएगा आपको, क्योंकि CTET अगर आपने क्वालिफाई किया होगा तभी ये भैया गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके हाथ में लगने वाली है। आगे देखिए एज की बात की जाए तीस ईयर्स आपकी होनी चाहिए, थर्टी ईयर्स जो होते हैं आपकी जो क्या है भैया मेल कैंडिडेट है उनको थर्टी ईयर्स जो है तीस साल तक आप लोग भर सकते हैं फॉर्म। फिर आप लोगों की रिलैक्सेशन मिल रही है पाँच साल की जहाँ पर एस सी एस टी के लिए है और तीन साल की आपको मिल रही है ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। चलिए disabilities candidates ten years in case of general person with disabilities की बात की गई है। फिर बाकी आप लोगों के सामने है सारी की सारी नोटिफिकेशन। अगर स्पेशल एजुकेशन आप लोगों की यहाँ बात की जाए, special educator primary guest teacher की जो सैलरी होगी वो एक दिन की एक हज़ार कितनी होती है पर डे, यहाँ पर लिखा है one thousand three hundred sixty four, तेरह सौ चौंसठ रुपया भैया एक दिन, ठीक है। GUEST TEACHER की सैलरी इतनी होती है तेरह सौ चौंसठ एक दिन की, चालीस हज़ार से ऊपर हो जाएगी अगर आप लोग जो है एक महीना पूरा टिक कर काम कर लेते हो वहाँ पर। क्या बात है, है ना। तो सैलरी बहुत बड़ी चीज़ है यहाँ पर, सैलरी बहुत ही बढ़िया इन्होंने मेंशन की हुई है। तो इसके अलावा आप लोगों को सारी डिटेल एक बार ज़रूर जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इसका पूरा नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। कब तक आपका फॉर्म फिल हो सकता है, तीस तारीख को तक हो सकता है फिल, तीस जनवरी तक। तो ऐसे ही बने रहे Result Guru टीचिंग के साथ। आप लोगों को कहीं से भी हम कोई भी अपडेट आती है किसी भी तरह की टेस्ट की, हम आपको पहले जो है सबसे पहले नोटिफाई करते हैं। Result Guru टीचिंग पर आप लोगों को कोई भी अपडेट है सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन जो है वो दिखाया जाता है। तैयारी करते रहिए CTET के पेपर की, आप लोग तैयारी कर रहे हैं। के वी एस पी आर टी का बैच भी हमारा स्टार्ट हो चुका है, उसमें भी इनरोल होइए ज़रूर, वहाँ पर क्लासेस भी ज्वाइन कीजिएगा। Thank you so much. अगर आपको लगता है सेशन थोड़ा सा यूजफुल है, जो लोग हैं CTET पेपर वन उनका क्वालिफाई है, उन तक ये सूचना ज़रूर पहुँचनी चाहिए। सेशन को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। Thank you so much guys.